अभी इस वीडियो में हम 274 का स्क्वार रूट प्राइम फेक्टराइजिशन मैथरड को काम में लेते वे निकालना सीखेंगे तो आप इस वीडियो को पुरा देखें यानि अभाज ये गुणंद खंड विदी से निकालना सीखेंगे अन्य वीडियो की लिंक आपको नीचे मिल जाएगी उन्हें जाकर देखें बिल्कु सिंपल है दोस्तों हम इसके प्राइम फेक्टर करते हैं देखें 2704 प्राइम फेक्टर करने के लिए हम अपने प्राइम संख्याओं का भाग देते हैं दो तीन पांच साथ ग्यारा सत्रा और आपका तैरा उन्नीस इत्यादी देखें हम दोसे सुरात करेंगे कोई भी संख्या दोसे विभाजिक कव होती है जब उसका यहां पर अंतिम अंख क 0, 2, 4, 6, 8 इन में से कोई एक हो तो यह दो से आपका complete divide होगा तो देखें दो का भाग करता हूं यहां एक आगया यहां तीन आगया पांच आगया दो आगया उसके बाद दुबारा दो का भाग करते हैं यहां पर 6 आगया उसके बाद यहां पर 7 आगया यहां पर 6 आगया द दूबर हमें दो का भाग देता हूँ, एक आ गया, छे आ गया, नो आ गया, अब देखिए इसमें आपका दो का भाग नहीं जाएगा, complete डिवाइड नहीं जाएगा, तो तीन का देखें, तीन का भी नहीं जाएगा, पांस का देखें नहीं जाएगा, साथ का नहीं जाएगा, कि ये क्या होता है 13 खश्कवर होता मतलब 13 का जाएगा 13 का कितनी 13 वार जाएगा भाग देखे देख लेना एक वार गया कितना 3 आ गया 9 को यहां लाएंगे कितना 3 वार गया 49 आ गया रिमेंटर आपका 0 आ रहा है देखिए complete divide होना जरूरी है 13 देखे prime number है prime number खुझ से ही divide होता है तो यहां पर यहां पर यहां आपका जो 2704 है इसके prime factor क्या आगे 2 कितनी वार आया देखो 1, 2, 3, 4 वार आया है तो 2 multiply 4 उसके बाद 13 कितनी वार 2 वार आया है यह आपके आगे दूस्तों इसके prime factor अब देखिए हम बात किसकी कर रहे है इसके undroot की बात कर रहे है तो इसके undroot का value क्या होगा वो ध्यान से समझेए देखिए हम यहां पर समान संख्या को लेते वे जिसे 2 को 2 के साथ लेकर 13 को 13 के साथ लेकर 2-2 संख्याओं का एक जोड़ा बनेंगे परते एक जोड़े से यहां पर उसको हम एक वार बहार लिख देंगे इससे 2 को लिख दिया यह 13 का जोड़ा यहां से 13 लिख दिया इनका multiply करते हैं तो आपका 23, 26, 26 multiply दो कितना 52 तो यहां पर इसका आपका अंडूट का value कितना निकल कर आया है बावन निकल कर आया है किसके दौरा आपके prime factorization method के दौरा वीडियो कैसा लगा comment कर बताएं अगले वीडियो फिर मिलते हैं